तिजोरी का नाम सुनते ही एक चित्र सामने उभर कर आता है जिसमें रुपए पैसे भरे रहते हैं। हर कोई चाहता है उसकी तिजोरी हमेशा धन धान्य से भरी रहे और इसके लिए वो माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के अनेकों उपाय करते हैं कि उनकी तिजोरी किसी भी तरीके से खाली नहीं होनी चाहिए। आइए जान लेते हैं माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करके आप अपनी तिजोरी को किस प्रकार भर सकते हैं। आपको अपनी तिजोरी में 10-10 के नोट की एक गड्डी रखनी चाहिए। तिजोरी में पीतल और तांबे के सिक्के भी रखने चाहिए। कुछ सिक्के आप अपनी जेब में भी रखें, पर ध्यान रहे सिक्के जर्मन या एल्यूमिनियम वाले नहीं होने चाहिए। एक पीपल का पत्ता लें, उसे साफ कर लें, उस पर देसी घी से मिश्रित लाल सिंदूर से ओम लिखें और इसे तिजोरी या धन रखने वाली जगह पर रख दें। ऐसा आप कम से कम पाँच शनिवार तक करें तो पाँच पत्ते हो जाएँगे। इससे आपकी धन संबंधी समस्या दूर हो जाएगी। धन संपदा के लिए तिजोरी के नीचे या तिजोरी के अंदर काली गुंजा के ग्यारह दाने पवित्र करके रखें। जिस स्थान पर पैसा रखा हो या तिजोरी पर हमेशा लाल वस्त्र बिछाएँ। दुकान में तिजोरी के पास लक्ष्मी गणेश की तस्वीर लगाएँ। पूजा की सुपारी पूर्ण एवं अखंडित होती है, इसीलिए इसको पूजा के समय गौरी गणेश का रूप मानकर उस पर जनेऊ चढ़ाया जाता है। पूजा के बाद इस सुपारी को तिजोरी में रखें। माना जाता है ऐसा करने से तिजोरी पर माँ लक्ष्मी और भगवान गणेश जी का आशीर्वाद हमेशा बना रहता है। शुक्रवार को पीले कपड़े में पाँच कौड़ी और थोड़ी सी केसर चांदी के सिक्के के साथ बांधकर तिजोरी में रख दें। इसके साथ थोड़ी सी हल्दी की गांठें भी रख दें। कुछ दिनों में इसका असर आपको दिखने लगेगा। दक्षिणावर्ती शंख का तंत्र मंत्र में विशेष महत्व है। इसे घर के पूजा स्थान या तिजोरी में रखने से माता लक्ष्मी स्वतः ही आकर्षित होती हैं और रंक को राजा बना देती हैं। यह बहुत ही चमत्कारी उपाय है। सोम पुष्प योग में इसे घर में रखने से सुख समृद्धि बनी रहेगी। अखंडित भोजपत्र पर लाल चंदन को पानी में घोल लें और उसको इंक के जैसे इस्तेमाल करते हुए मोर पंख से श्री लिखें। अब इस भोजपत्र को आप तिजोरी में रख दें। आप कुछ ही दिनों में देखेंगे आपका पैसा बढ़ता चला जाएगा।
होली के दिन आप गुलाल का एक खुला पैकेट लें, उसमें एक मोती शंख और चांदी का एक सिक्का रखकर नए लाल कपड़े में लाल मौली से बांधकर तिजोरी में रखें। इससे आपके व्यवसाय में लाभ होगा। इसी तरह की अन्य बातें, उपाय और व्रत कथाएँ जानने के लिए आप हमारा चैनल Vastu shastra सब्सक्राइब करें और अगर पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। नमस्कार।